क्या आप भी घर पर बाजार जैसा बटर बनाकर तैयार करना चाहते हैं, वो भी मिनटों में? तो आज की वीडियो आप ही के लिए है। इसके लिए हम ना तो आज हम मलाई का उपयोग भी नहीं करेंगे, दही का भी उपयोग नहीं करेंगे और क्रीम का भी उपयोग नहीं करेंगे। तो हम बटर बनाएंगे सिर्फ एक इंग्रेडिएंट से, वो भी बहुत ही आसानी से मिनटों में। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं homemade butter की रेसिपी। तो बटर बनाने के लिए आप एक फैले मुंह का इस तरह बर्तन ले लीजिए और यहाँ पर लेना है आपको घी। शुद्ध घी का उपयोग यहाँ पे आपको करना है। तो जितना बटर आप बनाना चाहें उतना घी ले सकते हैं। मैंने एक कटोरी बटर घी लिया है, इतना ही मुझे बटर बनाना है आज। तो यहाँ पर हमने घी ले लिया है। घी थोड़ा सा जमा हुआ है तो इसे मैं थोड़ा सा फेंट देती हूँ ताकि गुठलियाँ अगर हो तो वो हट जाएँ। अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक। नमक मैं इसलिए ऐड कर रही हूँ क्योंकि मुझे सॉल्टेड बटर बनाना है। यदि आपको सॉल्टेड बटर नहीं चाहिए तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। उसके बाद फूड कलर ले लिया है, ये भी ऑप्शनल है क्योंकि मार्केट वाला लुक देना है, इसलिए थोड़ा सा फूड कलर यहाँ पे मैंने मिलाया है। इन दोनों को अच्छे तरीके से हम कर लेते हैं मिक्स। तो अच्छे तरीके से मिक्स मैंने इन्हें कर लिया है। और यदि घी जमा हुआ भी है तो कोई दिक्कत नहीं है, और यदि पिघला है तो भी बटर जो है आसानी से बन जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पे हम कुछ आइस क्यूब्स लेंगे और उसे इसके मिक्सचर में मिक्स कर देंगे। तो अच्छे तरीके से इन्हें हम चलाते जाएंगे और जैसे जैसे हम इसे मिक्स करते जाएंगे वैसे वैसे हमारा बटर जो है वो निकलते जाएगा। तो देखिए इस तरीके से आप भी अच्छे से इसे मिला लीजिए। आप जैसा बटर चाहें वैसा घर पर बना सकते हैं, जिस फ्लेवर में चाहे उस फ्लेवर में बना सकते हैं। गार्लिक वाला बना सकते हैं, सॉल्टेड अनसॉल्टेड जैसा भी चाहे बना सकते हैं। गार्लिक हर्ब्स का यदि बनाना है तो बटर में आप गार्लिक हर्ब्स मिला दीजिए तो वो गार्लिक हर्ब्स वाला बन जाएगा। गार्लिक वाला बनाना है तो गार्लिक वाला भी इजीली बना सकते हैं। तो देखिए मैंने इसे फेंट लिया है और बिल्कुल भी इसमें समय नहीं लगता है, दो से तीन मिनट ही मैंने फेंटा है और देखिए बटर बनकर बिल्कुल तैयार है। तो जो हम ये आइस क्यूब्स डाले हैं उन्हें अब हटा देंगे क्योंकि उनका काम अब हो चुका है। और एक बर्तन ले लेंगे जिसमें हमें बटर को सेट करना है। किसी भी बर्तन में आप सेट कर सकते हैं। मुझे आज इस तरीके की टिकिया बनानी है, इसलिए मैंने इसमें ये थोड़ा सा जो है पॉलीथीन जो होता है वो लगा दिया है। आप जो चाहें वो नहीं भी लगाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। इस तरीके से इसको सेट कर लेंगे। अच्छे से मैंने इसे जमा दिया है। अब हम इसे फ्रिज में रख देंगे जमने के लिए। और फ्रिज में जमने के बाद देखिए 10 से 15 मिनट में ही ये बिल्कुल सेट हो जाता है, बिल्कुल भी इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। देखिए इतनी आसानी से ये निकल जाता है। इसीलिए मैंने ये जो है एक पॉलीथीन का जो यूज़ यहाँ पे किया हुआ है। अब इसे हम इजीली हटा सकते हैं। आप ना चाहें तो ना भी करें, डायरेक्टली भी इसे किसी बर्तन में जमा सकते हैं, आसानी से निकल जाएगा। तो इस तरीके से इसे हमने आसानी से निकाल दिया है।
और अब देखिए हमारा जो बटर है कितना बढ़िया बनकर तैयार हुआ है। यदि आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक कर लीजिएगा, चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पर जो है बटर की इस तरीके से टिक्किया को कट कर लिया है ताकि जब भी मुझे यूज़ आए तो मैं एक टिक्किया को यूज़ कर पाऊँ। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, stay safe, stay healthy and keep watching. Bye bye.